हेलो दोस्तों मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं और लिग्जैम सहब चलाएं दोस्तों आज का यह जो वीडियो है यह मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जिनको करनी है कैसे फिल करनी है बहुत लोग को बहुत सारी दिक्कते हैं क्योंकि पोर्टल इनका थोड़ा सा अजीब है और वो समझने में बहुत दिक्कत कर रहा है तो उसी के लिए आज का यह वीडियो है तो जिन लोगों भी दिक्कत है उस वीडियो को एंटर जरूर देखें इसको यूट्यूब से भी पहले प्रोवाइड कर देता हूं तो बिना देर की हुए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों मैं आपको पहले बता चुका हूं क्यों कि आपको अकाउंट कैसे क्रिएट करना है पिछले कई वीडियो दो तीम वीडियो जो भी मैंने के बनाया थे उ ओके फ्रोफाल सेक्षन में जाने के बाद आप यहां पे जो भी डिट्यल्स हैं ठीक है अपनी जो भी डिट्यल्स है उनको यहां पे फिल करेंगे पर इसके बाद यहां पर मैं चिजह क्यों इस तरीके रिएगा नहीं तो आपका यहां पर एक्स अपने करेगा और आपको मैसेज देगा नेक्स्ट जब आप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर फोटो और सिगनेचर अप्लोड करने का ऑप्शन आएगा 80KB से ज़़्यादा फोटो और सिगनेचर नहीं होने चीए सिगनेचर अप्लोड करने दोनों आपको यहाँ पर टिक करना होगा और सेवर नेक्स पर क्लिक करना होगा देन आपके सामने जब आप सेवें नेक्स करेंगे तो आपके सामने आपका पूरा final form final form क्या सिर्फ personal details related जो भी चीजे हैं वो आजाएंगी photo signature बगेरा आजाएगा सब कुछ यहां पर आपके सामने आपको दिखाई देगा फिर जब आप इसको नीचे scroll करेंगे तो आपके सामने पर print का option आएगा और फिर आपको लगेगा कि हमारा form खतम हो गया अब हम क्या करें हमें समझ नहीं आ रहा तो अब आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ आ आपको वापस यहां होम पर जाना होगा आप देख रहे हैं उपर होम बटन बना हुआ है यहां पर राइट साइड में कॉर्नर पर जब होम पर आप क्लिक करेंगे तो आपको जाना होगा running application forms में ओके यहां पर जब आप जाएंगे अभी फिलाल हम वारानसी cantonment board का form भरके दिखा रहे हैं आप किसी भी बोट का भर रहे हो प्रॉसेस देम है जब आप यहां पर आएंगे तो cantonment board वारंसी का यहां पर देख रहे हैं यहां पर आपको option मिलेगा application form apply करने का और pay unpaid receive तो अभी आपका fees पे नहीं है इसलिए यहां पर आपका option शो कर रहा है साती यहां पर application form का option आप यहां पर apply पर क्लिक करेंगे फिर से फोटो सिक्निचर बगएरा सब कुछ आ रहा है और जब हम इसको और जब हम इसको निचे स्क्रोल करेंगे तो आप यहां पर देख रहे हैं अब आपको यहां पर next option मिल रहा है next पर आपको click करना है next पर click करते ही आपके सा लोग assistant teacher के लिए ही apply करने पर कोशिश कर रहे हैं लेकिन बाकी जो भी लोग इसमें भी करना चाहते हैं उसमें कर सकते हैं तो यहां पर माल लीजिए हम सबसे पहले इसके सामने अपने असिस्टेंट टीचर के सामने आपके हम इसको select कर लेते हैं हमने select कर लिया select करने के आप आपके पास अप्शारेन लग जाएंगे तो यहां पर टू एर बीटी से अगर आपने किया तो वह select करेंगे नेक तो बीड़ अगर आपने किया है तो बीड़ कर लिया उसके बाद आप से पूछ रहा है कि डू यू है तो नहीं भी कर सकते हैं यह कोई कंपल सरी नहीं करेंगे तो यहां पर आप मालीजे अगर आपके पास है आप यस कर देंगे और यहां पूछ रहा है हमसे कि अपने यूपी स्टेट गवर्मेंट का टैट या फिर सीट अगर आपने क्लियर किये वाए तो यस कीजे बिलकुल यस करेंगे तब ही मारा फर्म आगे बढ़ेगा इसकी बाद पूछ रहा है कि do you have training program of six months of maternity तो इससे मतलब नहीं है हमें no कर देंगे यहां पर पूछ रहा है अगर आप कहीं पढ़ा रहे है प्राइवेट गवर्मेंट तो आप उसकी डिटेलियां दे सकते हैं इसकी बाद आप से पू देखिए में फॉर्म आपके सामने यहां पर नीचे आ चुका है अब देखिए आप से पूछ रहा है टेंथ की मार्षीट आपको यहां पर अपलोड करनी है ठीक है एड्रस प्रूफ अपलोड करना mandatory है जिसके सामने स्टार बना है वह अपलोड करना mandatory है सभी लोग के लिए departmental candidate if any अगर आप departmental candidate है तो ही आपको अपला करने देखिए अपने यहां no कर दिया तो यह यहां से option भी हट गया तो इसके लिए टेंचन मत लिजएगा एक सर्विसमेन का भी option यहां से हट गया क्योंकि एक सर्विसमेन नहीं अगर आप यहां पर yes करेंगे तो ही highlight होगा यह देखिए highlight होने लगा no कर देंगे वापस से बंद हो जाएगा तो आपको main mark sheet और 10th का document upload कर नहीं करना है साथ ही बाकी जो भी आपके document है like 12th की mark sheet वो पर upload कर सकते हैं certificate of teachers eligibility test या फिर seated उसका certificate आप इस जगा पर upload करेंगे और working experience अगर आपका कोई है तो आप यहां पर upload करेंगे वनना यहां पर कोई जरूरत नहीं है इतना करने के बाद आपको करना है submit submit से पहले आपको चेक करना होगा यहां पर declaration पे लोग इस पर नहीं क्लिक क का option आ जाएगा या फिर इसके बाद में भी मैंने इसके आप प्रोसीड नहीं क्या क्यों कि सारे documents upload नहीं कि लेकिन आप submit करेंगे तो इसके बाद में भी शायद आपको फिर से एक print लेने के लिए बोलेगा और वापस से आपको फिर से क्या करना होगा आपको जाना होगा home पर ठीक है जैसा कि मैंने बताया running application forms में जाएंगे और इसके बाद वारानसी cantonment board कहां पर है यहाँ पर इसके सामने पे जो option है इस पर जाके apply पे click करेंगे ठीक है तब आप से पूछेगा यहाँ पर केस के लिए आप apply कर रहे है वारानसी में apply कर रहे है exam कौन सा है यहाँ सट करेंगे submit पर क्लिक करेंगे अभी देखिए record not found दिखा रहा है क्योंकि मारा form जो है completely वहां से submit नहीं हुआ है तो जब आपके completely submit कर लेंगे form को तब यहाँ पर आपका जो है payment option open हो जाएगा तो ज्यादा तफ नहीं था फिलहाल लेकिन थोड़ा सा typical है मतलब थोड़ा different portal ह है इनका तो जिलो को भी दिक्कत ही शायद उनकी problem solve हो गई होगी और आगे वह proceed कर पाएंगे अगर फिर भी दिक्कत आए आपको ताब मुझे comment करिए message करिए जिस भी तरीके से आप content कर सकते हैं टेलिग्राम चाहे YouTube पर comment कर सकते हैं मैं आपके पूरी help करूंगा जिस तरीके YouTube चैनल को जोइन करें साथी YouTube चैनल को भी subscribe कर लें मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एंड जाहिन